अब जिस मेन्यू को हम लोग पढ़ने वाले हैं उस मेन्यू का नाम है व्यू। और व्यू का मतलब ही आप समझ रहे होंगे, व्यू का मतलब होता है दिखाना, दिखलाना, कैसे कैसे प्रकार से हम अपनी फाइल को देख सकते हैं, हमारी फाइल को अलग-अलग टाइप से, अलग-अलग टाइप के व्यू अगर हमें देखना है तो हमें व्यू देखने के तरीके क्या-क्या होंगे, उन सभी चीज़ों को लाने से पहले मुझे यहाँ पर दो काम करना है। एक तो मेरा 100% व्यू करना है और दूसरा मुझे ज़रूरत पड़ेगी मैटर की। तो आपके सामने मैंने 5 पेज के बराबर एक मैटर रेडी कर लिया जिसके अंदर एटलीस्ट 5 पेपर पेज अवेलेबल है। अब मेरे लेटर भी बन के तैयार हो गया, मैंने सिलेक्ट भी कर दिया, मैंने यहाँ साइज़ थोड़ा बड़ा करके अलाइनमेंट भी कर दिया। मैंने इसलिए सारी चीज़ को मैं सेट करके रख देता हूँ ताकि आपको ये पता चले कि मेरे पास कितने पेज है, मैं कौन से, देखिए मेरे पास 8 पेज है, ये एक एक करके 8 पेज यहाँ पर दिख रहे हैं। अगर मैंने यहाँ क्लिक किए तो मेरे पास टोटल 8 पेज है, सोलह सौ सेवेंटी थ्री हमारे वर्ड्स है। ये पूरी डिटेल भी आपको दिखाई देगी। और अब मैं जो बता रहा हूँ वो केवल पेज को जो व्यू टू मेन्यू है, इस व्यू का मतलब ही होता है दिखाना, अलग-अलग प्रकार से दिखाने के तरीके। अगर मैं हमेशा याद रखिएगा, प्रिंट लेआउट हमेशा होता ही है। प्रिंट लेआउट एक ऐसा मेन्यू होता है जिसके अंदर सभी की सभी चीजें इन्वॉल्व होती है। जैसे कि मैंने यहाँ पर कर दिया रीडिंग लेआउट, तो मेरा जो लेआउट है वो बदल गया और वो लेआउट में पूरे ऊपर के जो मेन्यू टूल्स दिखाई नहीं देंगे और मैं इसे दे किसी भी व्यक्ति को पढ़ने के लिए बेस्ट यूज होता है। तो रीडिंग लेआउट में ऑटोमेटिक मेन्यू मेरे ऑफ हो जाते हैं। तो एक चीज ये हो गई। अगर आपसे पूछा जाए कि लेआउट कितने प्रकार के होते हैं ms-word के अंदर, तो ms-word के अंदर 5 प्रकार के लेआउट होते हैं। Number 1 is read, print layout, web layout, outline and draft. तो मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, पहले रीडिंग लेआउट भी करके देख लिया, वो भी बता दिया। इसके बाद आ जाता है मेरे पास प्रिंट लेआउट, और प्रिंट लेआउट हमेशा होता है। और याद रखिएगा, आपको भी हमेशा किसी भी वर्ड के अंदर, किसी भी कंप्यूटर पे अगर आप बैठते हैं तो आपको view menu का में जाने के बाद प्रिंट लेआउट करना, भले कोई स्टूडेंट ये वाली सेटिंग करके छोड़ दे। अब आप बोलोगे सर मेरा पेज तो बहुत छोटा दिख रहा मेरे घर पे, छोटा नहीं दिख रहा, ये लेआउट को चेंज किया है। तो 5 लेआउट में आप हमेशा प्रिंट लेआउट यूज करेंगे। अगर मुझे Website पे कैसे दिखाई देगी मेरी फाइल, कैसे फैले रहेगी पेज मेरा, इधर से पूरी दोनों तरफ से बराबर सेट रहेगा। और तीसरा जाएंगे आउटलाइन पे जाएंगे तो आउटलाइन पे आपको इस तरीके से पूरा की पूरा मैटर दिखाई देगा। हाँ, यहाँ एक चीज होती है, अगर ये मैटर मैंने सिलेक्ट किया और अगर इस मैटर को मुझे ऊपर ले जाना है, अगर नीचे लाना हो, अगर इसको आगे की तरफ ले जाना हो, पीछे की तरफ लाना हो, ये देखिए यहाँ से जाएगा, ये आ जाएगा। तो इस तरीके से हम इन चीज़ों का यूज़ करते हैं। सो डॉक्यूमेंट पूरे दिखाएगा, अगर हमको क्लोज करना है ये आ जाएगा। तो हमारा मैटर नीचे से उठ के क्लिक करा, डायरेक्टली पहुंच गया। और ड्राफ्ट में इस तरीके का आएगा। याद रखिएगा एग्जाम में फाइव टाइप के लेआउट को आप बता देंगे, बट हम जो डिफ़ॉल्ट लेआउट यूज़ करते हैं वो हमें रखना है प्रिंट लेआउट। अगर आप यहीं पर जाएंगे, अभी वर्टिकल दिख रहा है, देखो अभी अभी मुझे पेज का आकार कितना भी छोटा करूँगा पर ऐसे टाइप से दिख रहे हैं, बट अगर मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया इस टाइप से, तो देखो दो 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 पेज आपको इस तरीके से दिखाई देंगे। जैसे किताब को आप पलटते हो ना, ये देखिए ये आ गया। और अगर मैंने ये दे दिया तो फिर मेरा कंप्यूटर ऐसा स्क्रोलिंग करेगा। तो आपको अपना व्यूज़ बदलना है तो आप अपने हिसाब से ऐसा एक एक करके एक एक करके जो पेज को पलटाना होता है तो आप यहाँ पर यूज़ भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से ये देखिए आई, तो यहाँ पर हम इतना बड़ा भी करके देख सकते हैं। बट अगर आपने इसको ये कर दिया तो फिर इसका ये मूवमेंट नहीं होगा, जूम नहीं होगा, इसलिए वर्टिकल इज बेस्ट. अब आता है कि भाई हम जो काम कर रहे हैं उसको ऑन ऑफ करना, जैसे ये स्केल कितना बड़ा है, अब ये स्केल जो हमने यहाँ पर क्लिक करा, ये स्केल में ये पता चल रहा है लेफ्ट से राइट से। अब कोई व्यक्ति आया और किसी ने इसके रूलर लाइन को बंद कर दिया, अब इससे क्या होगा, हमें ये पता नहीं चलेगा कि मेरा कंप्यूटर कितना रूलर लाइन कितना छोड़ रहा है। तो देखो मेरी रूलर लाइन ऑन हो गई। अगर ग्रिड लाइन कर दी तो ग्रिड लाइन से ये पता चलेगा कि मेरा मैटर पेज के बाहर तो नहीं जा रहा है, बंद करना है, ये आ जाएगा। यहीं पर एक चीज आती नेविगेशन। नेविगेशन के अंदर आप जाओगे, देखो यहाँ क्लिक करोगे, जिस पेज पे क्लिक करोगे वहां पर चेंजेस आपको दिखाई देते रहेगा। ये देखिए, तो ये हमारा नेविगेशन टूल बार होता है, यहाँ पर हमने ये किया। ये बहुत अच्छी तीन चीजें हैं, स्केल को यूज करने के लिए, ग्रिड लाइन को यूज करने के लिए, नेविगेशन को। अब याद करना, क्योंकि कोई भी फाइल को हम देखते हैं तो हमारे व्यू डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं, हमारे व्यू अलग-अलग बदल जाते हैं। तो अब आपको अगर यहाँ पर करा या हंड्रेड, कई बार ऐसा होता है कि हम इसका व्यू बहुत छोटा कर दिया, मान लीजिए मैंने यहाँ पर गया बहुत छोटा कर दिया, अब मेरा मूड है, किसी ने बोला सर हंड्रेड परसेंट में दिखा दीजिए, मैं यहाँ एक एक चीज पे क्लिक नहीं करूंगा, डायरेक्ट हंड्रेड पे क्लिक करूं। हंड्रेड परसेंट एक ऐसा व्यू होता है जो रियल लाइफ में पेपर पे भी उसी आकार में आपको दिखाई देगा। एक व्यक्ति आके बोलता है मुझे तो टू हंड्रेड परसेंट में देखना है, ये देख लीजिए, कोई आके बोलता है सर मुझे दो दो पेज साथ में देखना है, तो देखिए यहाँ पर ये टू बाय कर दिया तो अभी टू टू बाय दिखाई देगा। एक पर्सन आके बोलता है सर मुझे तो थ्री पेजेस वन बाय थ्री करना है, यहाँ चले जाइए वन बाय थ्री भी हो जाएगा। ये देखिए, तो डिपेंड करता है आपको व्यू को देखना कैसा, क्योंकि मेन्यू का नाम क्या है व्यू, और व्यू का मतलब होता है किसी भी चीज को अलग-अलग टाइप से, डिफरेंट डिफरेंट टाइप से दिखाना। पर आप कितना भी करो यहां आ जाओ, ये एक हंड्रेड परसेंट है जहां पर आपको हमेशा बैठना। वही व्यू वन पेज देखना, मल्टीपल पेज एक साथ देखना, ये दिख जाएगा। पेज विथ में देखना, सिंगल पेज, यानी कि जूम का उपयोग हम उस समय करते हैं पेज का व्यू आकार बदलना और पेज को अलग-अलग प्रकार से देखने के तरीके। अब मेरे पास कोई व्यक्ति फाइल पूछे कितनी फाइल खुली है, दो फाइल। अगर मुझे एक न्यू विंडो खोलना है तो सेम टू सेम इसी की एक और फाइल बन के तैयार हो गई। ये देखिए डॉक्यूमेंट वन टू थ्री फोर फाइव। और अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ अरेंज ऑल, तो मेरे सामने वही तीन फाइल जो मैंने ओपन करके रखी, वन टू, और यहीं पर हमारी थ्री नंबर की फाइल भी आपको दिखाई देगी। तो ये हमको जी देखिए वन, ये हमारी वन हो गई, ये हो गई हमारी टू हो गई, और ये हमारी लास्ट में थ्री हो गई। ये तीन फाइलें बनी थी, तीनों मेरे सामने ओपन हो चुकी है। और याद रखिएगा, अगर इनको यहाँ पर स्लाइड चेंज करना चाहते हैं, इसके साथ हमको क्लिक करना है तो हमको अलग-अलग स्लाइड में भी दिखाई देगी। और अगर हमारे पेज को हमें वापस बड़ा करना है और हमें इन सब चीज़ों को बंद करना है, सिंक्रोनाइज को, इसे बंद कर दीजिए। और जिस फाइल पे मुझे काम करना है बस उस पे दो बार क्लिक कर दीजिए, आपकी फाइल ओपन हो जाएगी। और अगर ऐसा लगता है व्यू के अंदर जाइए, आपने जो फाइल पे क्लिक करा ये आपका मैटर आपको यहीं पर दिखाई देने लगेगा। तो जब भी ऐसा लगे तो आप अपनी ज़रूरत के अनुसार यूज़ में ले लीजिए। ये मैंने इसको मैक्सिमाइज कर दिया, मेरा मैटर वापस आ चुका है। इस तरीके से ये एक ऐसा स्विच डॉक्यूमेंट ऑप्शन है, जितनी भी वर्ड के अंदर फाइल खुली हुई रहती है वो हमें ऑलवेज इसी जगह दिखाई देती है। नेक्स्ट टॉपिक में चलते हैं, इसी के अंदर ऑप्शंस में चलते हैं। मेनू हमारा व्यू है, मैक्रो बहुत काम आएगी और मैक्रो नॉर्मली जिसको जैसा बनाना होता, मैक्रो एक प्रकार से जो होता है किसी भी चीज को रिकॉर्ड करके रख लो, जब आपको जरूरत पड़ेगी उस समय आपको कट कॉपी पेस्ट करने की जरूरत नहीं, क्योंकि कॉपी पेस्ट वही होता है जो रिसेंटली कॉपी होता है वही पेस्ट होता है। अगर हम वो दो चार पहले की कॉपी पेस्ट करना है वो नहीं हो पाती। तो मैंने क्या करा, व्यू में गया, मैंने अपनी मैक्रो को रिकॉर्ड मैक्रो कर दिया, मैंने नाम दे दिया NETLINK, मैक्रो का नाम NETLINK दे दिया, ओके करा। अब मेरी रिकॉर्डिंग शुरू हो गई, ठीक है। NETLINK INFOTECH is a fastest growing institute of central India, ये हमने लिख दिया। अब मेरी रिकॉर्डिंग चल रही है, और भी लिख सकता हूँ, खंडवा, इंदौर, भोपाल, ग्वालियर, जो भी लिखना, मुरैना। तो हम ऐसे लिखते जाएंगे और हमने अपनी मैक्रो को अब स्टॉप करके चले गए। अब मुझे जब ज़रूरत पड़ी एक घंटे बाद किसी दूसरी फाइल के अंदर, मैं एक फाइल बना रहा था और वहाँ पर मुझे ये मैटर लिखने की ज़रूरत पड़ी, तो मैं कुछ भी नहीं करूँगा, केवल कर्सर रखूँगा। मैं कर्सर रखने के बाद मैं मैक्रो में जाऊँगा, वहाँ पर व्यू मैक्रो में जाऊँगा, ये NETLINK नाम की बनी मैक्रो रन किया, ये देखो एड्रेस आ गए, ऑटोमेटिक आ गया। और एक पहले से किसी व्यक्ति की मैक्रो और बनी हुई है, उसका नाम एबीसी है, रन किया तो उसमें देखो computer and other types of computer, mini computer, तो ये भी मेरे पास बनकर तैयार हो गई। इस तरीके से हमारे पास जो भी हमने व्यू के अंदर एक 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 चीज़ें पढ़ी, उनके एक एक चीज़ के एक एक ऑप्शन को आपने one by one step by step एक एक चीज़ को समझा कि किस तरीके से हम इसकी फाइलों को ले सकते हैं।